हेलो बच्चो, आज कर्ण स्कूल में समवाद लेखन का कारियर दिया जाता है और वो बच्चों को लिखने में काफी परिशानी होती है लेकिन इसे लिखना बहुत आसान है जैसे यहाँ पर मेले लिखा है वैसे ही आप भी लिख सकते हैं अगर आप किसी काम को मुश्किल समझेंगे तो वो मुश्किल हो ही जाएगा इसलिए बिना डरे कोई भी समवाद लेखन कीजिए समवाद लेखन है क्या हम दिन भर समवाद ही तो बोलते हैं हम जो भी बाते किसी से करते हैं वो समवाद होता है तो बस सोचते जाईए और लिखते जाईए जैसा मैंने याप लिखाया लेकिए वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से कर लिजिए ताकि आगे आने वाले अनुशेद, कहानिया, पत्र, समवाद लेखन आपसे छूटने नपाएं और अगर आप इंग्लिश पर पर परग्राफ से आते हैं तो मेरे दूसरे चैनल पर जाएं जिसका नाम है लेट्स लॉन इंग्लिश और परग्राफ्स तो चली शुरू करते हैं जनम दिन के अवसर पर दो मित्रों का समवाद दीपक, आओ अमर, तुम्ही देखकर बहुत खुशी हुई अमर, दीपक, तुम्ही जनम दिन की बहुत बहुत बधाई हो दीपक, धन्यवाद, आओ बैठो अमर, ये लो, तुम्हारे जनम दिन का उपहार दीपक, धन्यवाद, उपहार की क्या ज़रूरत थी? अमर, ज़रूरत क्यों नहीं थी? आखित तुम मेरे सबसे प्रिये मित्र जो हो दीपक, चलो आओ, कुछ जलपान का प्रबंध किया है तुम भी कुछ ले लो उमीध है समवाद लेखन आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शियर और सब्सक्राइब करना न भूले थैंक यू